चरखी DADRI में डीसी राजेश जोगपाल ने स्ट्रीट लाइटों में लाखों रुपए का गबन करने के मामले में गांव खेड़ी बूरा और सावण के सरपंचों को सस्पेंड किया है। वहीं गांव खेड़ी बत्तर की महिला सरपंच को मनरेगा में नियमानुसार कार्य न करने की एवज में नोटिस भेजा है। फिलहाल जिला प्रशासन द्वारा इन मामलों में आगामी कार्रवाई की जा रही है। डीसी राजेश जोगपाल ने बताया कि गांव सांवड़ और खेड़ी बूरा के सरपंचों को सस्पेंड कर दिया गया है। इन सरपंचों पर स्ट्रीट लाइटें खरीदने की अनियमितताएं मिली थी। सरपंचों द्वारा लाइटें खरीदने के दौरान कोई अप्रूवल नहीं ली गई और ग्राम पंचायतों को हानि पहुंचाई है। इसके अलावा कुछ सरपंचों के खिलाफ भी शिकायतें मिली हैं, जिनको नोटिस भेजा गया है। जल्द ही आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
कल सस्पेंड करे हैं जिनके ऊपर सोलर लाइट में खरीदने के बारे में अनियमितता का आरोप था, जो कि बगैर टेक्निकल अप्रूवल खरीदी गई थी, कोई उसका एस्टिमेट नहीं बना और किसी भी तरह की कोई मार्गदर्शन और सहायता उन्होंने डीआरडीए से नहीं ली और उसमें उनके प्रति ग्राम पंचायत को हानि पहुंचाने का जो चार्ज था वो सिद्ध हुआ है। एक दो फाइलें और सरपंचों की हैं और उनसे जवाब मांगा गया था, तो जवाब उनका आ गया है, वो फाइल पे एग्जामिन कर रहे हैं, अगर कुछ होगा तो आपको दोबारा बता दिया जाएगा।
बता दें कि गांव सांवड़ और खेड़ी बूरा के सरपंचों द्वारा गांव की गलियों में लगाई गई स्ट्रीट लाइटों में लाखों रुपए की हेराफेरी करने की शिकायत सीएम विंडो पर की गई थी, जिसकी डीसी द्वारा पंचायत विभाग द्वारा जांच करवाई गई। एसडीएम और अन्य अधिकारियों द्वारा दोनों सरपंचों की रिपोर्ट तैयार करते हुए डीसी को सौंपी गई, जिस पर कार्रवाई करते हुए डीसी राजेश जोगपाल ने गांव सांवड़ सरपंच मदन सिंह और गांव खेड़ी बूरा सरपंच जोगेंद्र को तुरंत सस्पेंड कर दिया है। इसके अलावा गांव खेड़ी बत्तर की महिला सरपंच रेखा देवी को मनरेगा कार्य नियमानुसार न करने पर नोटिस जारी किया गया है। चरखी DADRI से विजय ढिंडोरिया की रिपोर्ट।
सत्य खबर, सत्य, सटीक, बेबाक।